नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। Bihar के सभी मठ और मंदिरों का ब्यौरा अब ऑनलाइन होने जा रहा है। सिर्फ एक ही क्लिक पर Bihar के सभी मंदिरों और मठों से जुड़ी जानकारी मिल जाएगी। Bihar धार्मिक न्यास बोर्ड एक खास website तैयार कर रहा है। इसी पर मठ मंदिरों के ऐतिहासिक महत्व के साथ रकबे की संपूर्ण जानकारी सार्वजनिक की जानी है। इस पोर्टल को अब इस महीने के अंत तक ही लॉन्च किया जा सकता है। जुलाई महीने से ये website अब पूरी तरीके से काम करने लगेगी। धार्मिक न्यास बोर्ड से संबंधित सूबे के सभी मठ मंदिरों का पूरा ब्यौरा इस website पर मौजूद रहने वाला है। इससे भी खास बात यह है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी समय इस जानकारी को कहीं से भी देख सकेगा। वर्तमान समय की बात करें तो Bihar में धार्मिक न्यास बोर्ड से अभी लगभग साढ़े पांच हजार मठ मंदिर जुड़े हुए हैं। इनके पास ही उनतीस हजार एकड़ से ज्यादा जमीन मौजूद है। इनमें से ही बहुत सी जमीन पर विवादित या अवैध कब्जा है। फिलहाल अब जमीनों का सटीक आकलन किया जा रहा है। अगले कुछ दिनों में इसकी जानकारी website पर अपलोड कर दी जाएगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि वर्तमान समय में किस मंदिर और मठ की कितनी जमीन अतिक्रमित है, इसकी सटीक जानकारी जिला प्रशासन के पास भी नहीं है। राज्य सरकार ने अब सभी जिलों में मठ मंदिरों की अवैध कब्जे वाली जमीन को खाली करवाने का आदेश भी दे रखा है। इससे पहले जमीनों का डेटा अपडेट किया जा रहा है। इसके बाद ही अब अवैध कब्जे वाली जमीन को अतिक्रमण से मुक्त करवाया जाएगा। कुछ महीनों पहले ही मठ मंदिर की जमीन को धार्मिक संस्थान से बेदखल नहीं होने देने की बात राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामसूरत कुमार ने दी थी। उन्होंने ही साफ कहा था कि मठ मंदिर की जमीन के अतिक्रमण को हटाए जाने के लिए एक न्यायाधिकरण का प्राविधान किया गया है। इस न्यायाधिकरण के आदेश पर अपील का भी प्रावधान है। ये भी व्यवस्था की गई है कि किसी भी हाल में अब जमीन पर बने निर्माण के किराए से मंदिर का जीर्णोद्धार कराया जाएगा। इसको लेकर Bihar भर में 1509 जमीनों को चिन्हित कर लिया गया है, जिसके निबंधन का काम होने वाला है। अब इस बारे में अंचलाधिकारी के माध्यम से धार्मिक न्यास बोर्ड के पास प्रस्ताव जल्द ही आने वाला है, जिसके बाद ही अब इसका निबंधन होगा। ऐसे जमीन का रकबा 26 से सत्ताईस हजार एकड़ तक है। वहीं अब सरकार के नए फैसले से यही उम्मीद की जा रही है कि इन जमीनों को सरकार जल्द ही अतिक्रमण मुक्त भी करवा देगी और जमीन कहां-कहां पर मौजूद है इसका ब्यौरा भी जल्द ही मिलने वाला है। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।